Hello everyone, welcome to exam forum academy. Exam forum academy के इस वीडियो में आज हम गुप्तोत्तर काल यानी कि प्राचीन भारत के इतिहास से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं इस वीडियो में कवर करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन है, पुष्यभूति वंश की स्थापना किसने की थी? तो उत्तर हो जाएगा पुष्यभूति वर्धन। इससे पहला मेरा एक वीडियो वंश और उनके संस्थापक और उसकी राजधानियां कहाँ थी आ चुका है, आप देखना चाहते हैं तो हमारे वीडियो में जाके वहां से देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने नॉर्थ इंडिया यानी कि दक्षिण भारत और साउथ इंडिया और नॉर्थ इंडिया दोनों के जितने भी मध्यकाल में राजवंश हुए हैं उनके संस्थापक कौन हैं और उन्होंने अपनी राजधानियां कहाँ बनाई थी मैंने कवर किया है। अगर आप वो वीडियो देख लेते हैं तो कोई भी संस्थापक या उसकी राजधानी और उसका वंशज कौन था आप कभी भी नहीं बोलेंगे। उसमें मैंने कम से कम 50 संस्थापक और उनके वंशज के नाम कवर किए, जैसे नागवंश का संस्थापक कौन है, पाल वंश का संस्थापक कौन है, गंग वंश का संस्थापक कौन है, ये सभी क्वेश्चन मैंने उस वीडियो में कवर किया, आप देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, पुष्यभूति वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? उत्तर हो जाएगा हर्षवर्धन। हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश का सबसे प्रतापी राजा था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, हर्षवर्धन गद्दी पर कब बैठा? उत्तर है 606 ईस्वी, यानी कि 606 ईस्वी में हर्षवर्धन गद्दी पर बैठा। क्वेश्चन नंबर चार, हर्षवर्धन का राज दरबारी कौन था? उत्तर हो जाएगा बाणभट्ट। बाणभट्ट हर्षवर्धन का राज दरबारी कब था? अगला क्वेश्चन, चीनी यात्री ह्वेनसांग किसके समकालीन था? उत्तर हो जाएगा हर्षवर्धन के। हर्षवर्धन के समय चीनी यात्री ह्वेनसांग आया था भारत को। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? उत्तर है हर्षवर्धन को। हर्षवर्धन को द्वितीय अशोक के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सात, अंतिम बौद्ध राजा कौन था जो संस्कृत का महान विद्वान था? उत्तर है हर्षवर्धन। हर्षवर्धन अंतिम बौद्ध राजा था जो संस्कृत का महान विद्वान था। क्वेश्चन नंबर आठ, हर्ष चरित्र किसके द्वारा लिखा गया है या रचित है? उत्तर हो जाएगा बाणभट्ट। बाणभट्ट द्वारा हर्षचरित्र नामक पुस्तक की रचना की गई है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, किस राजा ने रत्नावली नामक पुस्तक लिखी थी? उत्तर है हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन ने रत्नावली नामक पुस्तक को लिखा था। क्वेश्चन नंबर टेन, हर्षवर्धन और पुलकेशन द्वितीय के मध्य हुए संघर्ष की जानकारियां हमें कहाँ से प्राप्त होती हैं? उत्तर है ऐहोल अभिलेख से। ऐहोल अभिलेख से हमें हर्षवर्धन और पुलकेशन द्वितीय के मध्य हुई संघर्ष यानी कि लड़ाइयों के बीच की जानकारी हमें प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की? उत्तर है कन्नौज। कन हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित की। कन्नौज आज के उत्तर प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है।
क्वेश्चन नंबर बारह, सकलोत सकलोत रपथन किसे कहा जाता है? उत्तर है हर्षवर्धन को। क्वेश्चन नंबर तेरह, बंगाल का कौन सा शासक हर्ष के समकालीन था? उत्तर है शशांक। शशांक उस समय बंगाल का शासक था जिस समय हर्षवर्धन कन्नौज का शासक था। क्वेश्चन नंबर चौदह, गुप्त वंश के पश्चात उत्तर भारत में बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया? उत्तर है हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन ने गुप्त वंश के पश्चात उत्तर भारत में बड़े स्तर पर पुनर्गठन का कार्य किया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हर्ष के शासनकाल में उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण शहर कौन सा था? उत्तर हो जाएगा कन्नौज, और कन्नौज ही हर्षवर्धन की राजधानी थी। क्वेश्चन नंबर सोलह, हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? उत्तर हो जाएगा प्रयाग, जिसे आज इलाहाबाद के नाम से भी जाना जाता है। हर्षवर्धन की राजधानी थानेश्वर वर्तमान में कहाँ स्थित है? उत्तर है हरियाणा में। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, वर्तमान में कन्नौज किस प्रदेश के में स्थित है? उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश स्टेट में। ये मैं पहले से ही बता चुका हूँ कि जो कन्नौज है आज के उत्तर प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ह्वेनसांग की भारत यात्रा के समय सूती कपड़ों के उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर कौन था? उत्तर है मथुरा। मथुरा ह्वेनसांग के समय, ह्वेनसांग जब भारत आया उस समय सूती कपड़ा उद्योग के लिए सबसे ज्यादा प्रसिद्ध था। क्वेश्चन नंबर बीस, किस चीनी यात्री को यात्रियों में राजकुमार कहा जाता है? उत्तर है ह्वेनसांग। ह्वेनसांग जो कि एक चीनी यात्री था, सभी यात्रियों में राजकुमार के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, कुंभ के मेले का शुभारंभ किसने किया? कुंभ के मेले का शुभारंभ हर्षवर्धन ने किया था। क्वेश्चन नंबर बाईस, किस शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय के लिए सौ ग्रामों की आय दान के रूप में दी थी? उत्तर है हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन ने नालंदा विश्वविद्यालय के बनवाने के लिए अपने सौ ग्रामों की आय को दान में दिया था। क्वेश्चन नंबर तेईस, दक्षिणी भारत में एरिपत्ती का अर्थ क्या है? उत्तर है जलाशय की भूमि। क्वेश्चन नंबर चौबीस, पुष्यभूत काल में राज्य की आय का मुख्य साधन क्या था? उत्तर है भूमिकर। भूमिकर पुष्यभूति काल में राज्य की आय का मुख्य स्रोत था। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पुष्यभूति काल में भूमि कर कितना लिया जाता था? उत्तर है पैदावार का एक बटे छठवां भाग। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, हर्षवर्धन के समय नालंदा विश्वविद्यालय का कुलपति कौन था? उत्तर है शीलभद्र। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बार बार पूछा जा चुका है कि शीलभद्र किस विश्वविद्यालय के कुलपति थे? तो उत्तर हो जाएगा नालंदा विश्वविद्यालय के।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किस अभिलेख में हर्षवर्धन को परमेश्वर कहा गया है? उत्तर है मधुबन एवं बांसखेड़ा अभिलेखों में हर्षवर्धन को परमेश्वर कहा गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कश्मीर का इतिहास किस ग्रंथ से मिलता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है, चाहे किसी भी एग्जाम हो, चाहे Railway हो या एसएससी हो, आप अच्छे तरीके से स्टार्ट कर, तैयार कर लीजिए। मैं जो क्वेश्चन बताता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट हो, बहुत बार पूछा जा चुका होता है, उसीलिए मैं बताता हूँ, इसलिए आप उसको तैयार कर लीजिए। कश्मीर का इतिहास किस ग्रंथ से हमें प्राप्त होता है? तो उत्तर हो जाएगा राजतरंगिणी ग्रंथ के नाम से। राजतरंगिणी जो ग्रंथ है उससे हमें कश्मीर का इतिहास प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है, राजतरंगिणी नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? उत्तर है कल्हण। कल्हण ने राजत ना, रंगड़ी नामक ग्रंथ लिखा है, जिससे हमें कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। ये थे आज के हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट गुप्तोत्तर काल यानी प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित क्वेश्चन जितने भी बन सकते थे उतने मैंने इस वीडियो में कवर कर लिया है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। और लास्ट में आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी हमारे चैनल पे आप नए हैं या अगर अभी तक हमारा चैनल examforum academy को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा डेली general knowledge का वीडियो सुबह दस बजे अपलोड होता है, आप देख सकते हैं।